तो कैसे हैं आप सब? तो आओ यार सबसे पहले लैपटॉप के स्पेक्स हमेशा की तरह तुमको दिखा देते हैं। i3 11th gen हमारे पास है और Intel UHD Graphics है with hardly any dedicated memory, और बाकी जो मेमोरी है बस शेयर्ड मेमोरी है। तो इसको कर देते हैं बंद और फटाफट गेम प्ले की ओर बढ़ते हैं। तो यार गेम रन हो रहा है बॉर्डरलेस विंडो में, 1366 बाई 768 इसका बेस रेजोल्यूशन है, बट एक्चुअल रेंडर रेजोल्यूशन काफ़ी कम है, जहाँ पे तुम देख ही सकते हो मैंने रेंडर रेजोल्यूशन का परसेंटेज यहाँ पे बहुत कम कर दिया है। बाकी सेटिंग्स तुम्हारी स्क्रीन के सामने हैं ही। वैसे तो मैंने यहाँ पे लो पे चीज़ें रखी हुई हैं, लो पे ये इतनी सेटिंग्स लगाता है, लेकिन मैंने ये फाइंड आउट किया अगर तुम कस्टम सेटिंग्स यूज़ करो तो तुम ग्राफिक्स को थोड़ा और नीचे पुश कर सकते हो। जैसे टेक्सचर को मैंने मिनिमम कर दिया, बाकी जितनी चीज़ें अगर मिनिमम या लो हो सकती हैं मैं उनको उस हिसाब से सेट कर दे रहा हूँ। तो यार ये ग्राफिक सेटिंग्स तुम भी यूज़ कर सकते हो, तुम्हारे ऊपर है जो भी तुम्हारे सिस्टम स्पेक्स के उसके अकॉर्डिंग। चलो यार गेम प्ले देखते हैं। और गेम प्ले तो उतना अच्छा नहीं दिख रहा है, मैं जानता हूँ चीज़ें हार्डली रेंडर हो पा रही हैं। देखो क्रेटॉस की एप्स भी हमें नहीं दिख रही हैं और उसके हाथ भी कुछ ज़्यादा ही ऑड तरीके से स्मूथ है यहाँ पे। लेकिन यार गेम रन हो रहा है और कट सीन में अराउंड हमें 25 प्लस एफ पी एस मिल रहा है, उससे ज़्यादा क्या चाहिए हमको, तुम खुद सोचो।
You are hunting deer, not chasing it.
और अभी हम हमारे बेटे बाबू के साथ जो हैं हिरण का शिकार करने निकले हैं, सलमान भाई से इंस्पायर होके। और यार देखो ग्राफिक्स देखो यार, ब्रिज भी ढंग से रेंडर नहीं हो रहा है लेकिन गेम चल रहा है।
You broke our bridge.
और गाइज ये मत भूलना कि गेम
How are we gonna get across?
Step aside.
चल रहा है साथ साथ में सेम सिस्टम पे रिकॉर्ड भी हो रहा है, मैं कोई कैप्चर कार्ड यूज़ नहीं कर रहा हूँ। तो एक्चुअल जो रेजोल्यूशन होगा गेम का वो इससे भी थोड़ा सा ज़्यादा ही होगा। और अगर तुम चाहो तो रेंडर रेजोल्यूशन को और कम कर सकते हो जिससे कि गेम की परफॉर्मेंस बढ़ जाएगी, लेकिन फिर जो है गेम और ख़राब दिखने लगेगा। तो यहाँ पे दो चीज़ें हैं। और यहाँ पे देखो हम गेम के फर्स्ट बैटल की ओर बढ़ रहे हैं और एनिमी यहाँ पे आ तो गया है, लेकिन यार मैं सरप्राइज हो गया था कि एनिमी हार्डली दिख रहा है यहाँ पे। हमारा एक्स भी ढंग से रेंडर नहीं हो रहा है। और स्टार्टिंग स्टार्टिंग में जब तुम बैटल स्टार्ट करोगे तुम फाइंड करोगे कि मतलब गेम थोड़ा लैग करेगा, लेकिन जैसे जैसे तुम आगे बढ़ोगे स्टोरी में तो मैं फाइंड आउट करोगे गेम इसको आसानी से रेंडर कर पाएगा और एफपीएस तुम्हारा थोड़ा सा इंप्रूव हो जाएगा अल्टीमेटली। हाँ मानता हूँ एनिमीज रेंडर नहीं हो रहे हैं, तुम टेक्सचर्स को लो पे रन करके देख सकते हो, अगर फिर ट्राई कर सकते हो कि एनिमीज रेंडर हो रहे हैं कि नहीं, लेकिन भाई मैं तुम्हारे सामने एनिमीज मार पा रहा हूँ, तुम देख रहे हो। <laughs> तो गेम रन तो हो रहा है, ये तो कहने की बात हो गई। एक और बात ये गाइस कि आई थिंक अब तुम लोग को प्रूव हो गया है कि i3 11th gen God of War run कर सकता है। मैं कह रहा हूँ रन कर सकता है, कितना अच्छे से रन कर सकता है ये तुम्हारा ओपिनियन मैटर करता है यहाँ पे। और यहाँ पे पूरी की पूरी फैमिली को मैंने इन मॉन्स्टर्स की ख़त्म कर दिया है। ये ड्रॉगर बोलते हैं इनको, पता नहीं यहाँ पे क्या बोलते हैं। तुम अपने हिसाब से ग्राफिक सेटिंग्स को ट्वीक कर सकते हो, इससे परफॉर्मेंस तुम तुम्हारी बढ़ जाएगी या घट जाएगी, वो तुम्हारा डिसीजन है एकदम पूरी तरीके से। एंड मेरा काम यहाँ पे बस तुम लोग को गेम प्ले दिखाना था कि i3 11 जेन पे god of war परफॉर्मेंस कैसी देता है। तो गाइज यही थी आज की वीडियो। लंबी वीडियो वन जानता हूँ तुम लोग को देखना पसंद नहीं है, छोटी वीडियो में ही सब देख लेना, वही हमारा जो है मोटो है पूरे चैनल का। इसी के साथ गाइज ध्यान रखो अपना, कोई और सजेशंस हो गेम्स के इस कॉन्फ़िगरेशन पर रन करने के लिए नीचे कमेंट बॉक्स में लिखो।
They've never come this close to our woods before.
वीडियो को लाइक ठोक दो, सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं अगले वीडियो में।